आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, question मेरे को पूछा है consider the following frequency distribution of the height of 60 students of a class. The upper limit of median class is given in the data. और मेरे को क्या गिवन है, डेटा गिवन है, height and number of students, right. तो स्टूडेंट्स मेरे को इसके अंदर क्या फाइंड करना है, इसके अंदर मेरे को हाइट ऑफ 60 स्टूडेंट्स दे रखी है, राइट। तो मेरे को मीडियन क्लास फाइंड करनी है, तो इसके लिए मैं क्या करूंगा स्टूडेंट्स, एक बार जो मेरी ये एफ वाली टेबल है ना, इसके अंदर मैं एक टेबल और ऐड करता हूँ कि जिसको मैं बोलना चाहूंगा किस क्या, सिग्मा ऑफ एफ, मतलब मैं सारी फ्रिक्वेंसी को कंजिक्यूटिव करके जोड़ता जाता हूँ। ये मेरी क्या फ्रिक्वेंसी है, ये मेरी हाइट है, इसकी रेंज के अंदर आ रही है। तो इधर मैं करूंगा सी एफ, जिसको क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी बोलेंगे, तो मैं 15 रखूंगा। 15 प्लस 13 कितना होगा, 15 प्लस का 10 मतलब 25 और 28, 28 प्लस का 10 38, 38 प्लस का 8 क्या हो जाएगा 46, और 46 प्लस का 9 मतलब 55, 55 और 5 60। तो ये जो वैल्यू आती है ये आती है एन, जिसको मैं बोलता हूँ सिग्मा ऑफ एफ, सारे फ्रिक्वेंसीज का सम, और एन बाई टू अगर मैं करता हूँ तो उससे मेरी मीडियन क्लास मुझे फाइंड होती है। तो ये आ जाएगा 30। इसका मतलब जो मेरा मीडियन है वो कहीं ना कहीं इस वाली फ्रिक्वेंसी सम के अकाउंट, इसके अराउंड ही होगा। तो ये जो आ रहा है एट ट्वेंटी एट के बाद इस वाली क्लास के अंदर बिलोंग कर रहा है, तो इसकी मीडियन क्लास जो है वो 160 से 165 है। तो इसकी जो मीडियन क्लास हो गई उसका इंटरवल आ रहा है 160 से 165, और इसकी जो अपर लिमिट है क्लास की वो क्या हो गई, अपर लिमिट मतलब ऊपरी वाली जो लिमिट है वो 165 है, तो इसकी क्या हो जाएगी, अपर लिमिट क्या हो जाएगी 165, और ऑप्शन 1 के अंदर ये अवेलेबल है। स्टूडेंट्स ये मेरे को क्वेश्चन में पूछा था, यही मेरा फाइनल आंसर है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।